हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics NCERT chapter 1 चल रहा है, वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र, Electric charge and field. आज के इस लेक्चर में बच्चों आप लोग सीखने वाले हैं विद्युत क्षेत्र की अवधारणा, कंसेप्ट ऑफ electric field. साथ में आप मुख्य रूप से आज का टॉपिक है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, intensity of electric field. इसका विमीय सूत्र, इसका मात्रक आपको पूरा बेसिक के साथ क्लियर कराऊंगा। बस वीडियो को लास्ट तक देखिए, डेफिनेट रूप से आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों, विद्युत क्षेत्र क्या है। विद्युत क्षेत्र क्या है? जैसे आप लोग किसी टीचर के पास ऑफलाइन कोचिंग करने जाते हैं तो टीचर का भी एक दायरा होता है कि कमरे में बोर्ड के सामने खड़े होकर के पढ़ाना, और उनका भी एक निश्चित क्षेत्र होता है जहां तक आप उनको सुन पाते हैं, उनके प्रभाव को समझ पाते हैं। जब कभी एक लंबी क्लास हो जाती है, पीछे के बच्चे उनके प्रभाव को समझ ही नहीं पाते, उनको कुछ समझ ही नहीं आता। इसके पीछे का रीजन ये हो जाता है कि क्लासरूम लंबा है, उनकी आवाजें आप तक पहुंच नहीं रही है, उनका प्रभाव वहां पर नहीं हो पा रहा है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जिस प्रकार से एक टीचर का आपके मतलब उनके आसपास के चारों ओर का एक क्षेत्र होता है जहां तक कि उनका प्रभाव होता है, उसी प्रकार से एक आपके पास यदि आवेश है, क्या है? आवेश है, ये आवेश है और आवेश के चारों ओर उसका एक क्षेत्र है जहां तक कि वो अपना एक प्रभाव बना सकता है, अन्य आवेश पर बल लगा सकता है, तो वो उसका क्षेत्र क्या कहलाता है? विद्युत क्षेत्र। क्या? विद्युत क्षेत्र। जैसा मैंने आपको एक सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश की कि आपके पास कोई एक अच्छे टीचर हैं, उनके क्लास रूम में आप बैठते हैं और पढ़ते हैं। अब आप सोचो अपने घर में बै-, बैठ करके क्लास रूम में वो पढ़ा रहे हैं, तो क्या आपके यहां तक उनका क्षेत्र हो सकता है? नहीं हो सकता। तो उनका भी एक निश्चित लिमिट है, चारों ओर एक क्षेत्र है जहां तक स्टूडेंट बैठ करके पढ़ाई कर सकते हैं। अर्थात किसी न किसी विद्यार्थी पर वो फोर्स लगा सकते हैं। अब जरूरी नहीं है कि मारने वाला ही फोर्स हो, हर प्रकार से फोर्स हो सकता है। पढ़ाई का भी एक फोर्स होता है, तो कहीं ना कहीं वहां पर वो बच्चों पर फोर्स लगा सकते हैं, मतलब एक प्रकार से बच्चों को प्रेरित कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक को अच्छे से समझा सकते हैं, तो उनका एक निश्चित एरिया होता है। ऐसे ही आवेश भी अपने चारों ओर कहीं तक एक निश्चित उसकी सीमा होगी जहां तक वो किसी अन्य आवेश पर बल लगा सकता है, या आवेश के पास कोई अन्य आवेश आए तो वो बल का अनुभव कर सके। तो इस आवेश का चारों ओर का क्षेत्र विद्युत क्षेत्र कहलाता है। यानी कोई भी वैद्युत आवेश है और उसके चारों ओर एक ऐसी निश्चित लिमिट अर्थात सीमा जहां तक कि वो किसी अन्य आवेश, जैसे मैं यहां पर कह दिया क्यू नॉट एक अन्य आवेश है, ये इस पर बल लगा सकता है, या कि ये जो आपका परीक्षण आवेश है कहीं ना कहीं आवेश के कारण किसी न किसी बल का अनुभव कर सके, तो इस आवेश का वह क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र कहलाता है, electric field जिसे बोलते हैं। तो किसी वैद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक वह अन्य आवेश पर स्थिर वैद्युत बल लगा सकता है, उस आवेश का विद्युत क्षेत्र कहलाता है। विद्युत क्षेत्र की अवधारणा आपने समझ ली। विद्युत क्षेत्र की अवधारणा किसे कहते हैं? Concept of electric field. भाई किसी वैद्युत क्षेत्र के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक अन्य आवेश पर स्थिर वैद्युत बल लगा सकता है, उस आवेश का विद्युत क्षेत्र कहलाता है। जैसे मैंने आपको यहां पर एक आवेश लिया और इसके चारों ओर जहां तक इसका प्रभाव है, एक निश्चित एरिया होगी ना जहां तक इसका प्रभाव होगा, एक निश्चित एरिया जहां तक इसका प्रभाव है। ये लो मैंने इसका एक एरिया डिनोट कर दिया। यहां पर कोई अन्य आवेश आया तब ये जो आवेश है इस पर बल लगा सकता है, और ये जो बल है इस आवेश के कारण, सॉरी ये जो आवेश है इस आवेश के कारण ये बल का अनुभव कर सकता है। तो भाई किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक वह किसी अन्य आवेश पर बल लगा सके वो उसका विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ठीक है बच्चों, विद्युत क्षेत्र का कंसेप्ट कंप्लीट हो गया। अब हम बात करते हैं जिसे विद्युत क्षेत्र जो जनरेट करता है उस आवेश को हम एक प्रकार से संतत आवेश भी कह सकते हैं। वो आवेश बिंदु आवेश भी हो सकता है, वो आवेश विविक्त आवेश भी हो सकता है। ये चीज आप लोगों को याद रखना है। और मुख्य रूप से उसे स्रोत आवेश के नाम से जानते हैं। किस आवेश के नाम से जानते हैं? स्रोत आवेश के नाम से जानते हैं। तो आप लोग परिभाषा लिखेंगे स्रोत आवेश का। स्रोत आवेश का परिभाषा लिखेंगे आप लोग। उस आवेश को जिसका विद्युत क्षेत्र विचाराधीन होता है, मतलब जिसके विद्युत क्षेत्र पर विचार करते हैं उसे हम स्रोत आवेश कहते हैं। तो ये आपको परिभाषा लिखनी है कि उस आवेश को जिसका विद्युत क्षेत्र विचाराधीन होता है उसे हम स्रोत आवेश कहते हैं। ये चीज आप लोगों ने देखा कि भाई हमारे पास एक आवेश है जिसके चारों ओर एक निश्चित फील्ड है, जिसका फील्ड वो उसका electric field कहलाता है। तो इस आवेश को हम स्रोत आवेश के नाम से जानते हैं, जिसे हम परीक्षण आवेश यानी टेस्टिंग चार्ज यानी टेस्ट चार्ज भी कह सकते हैं, जिसे हम सॉरी सॉरी ये परीक्षण आवेश नहीं भाई, इसको हम एक प्रकार से संतत आवेश कह सकते हैं। स्रोत बिंदु आवेश को हम विविक्त आवेश से संतत आवेश भी कह सकते हैं। लेकिन जो परीक्षण आवेश है, जैसे हमने कहा दो आवेश है, एक आवेश जिसके कारण चारों electric field तैयार हुआ है और एक आवेश जो बल का अनुभव करता है। अच्छा, जो बल का अनुभव करता है किसी आवेश के कारण जो बल का अनुभव करता है, ऐसा आवेश जो किसी अन्य आवेश के बल का अनुभव करता है उसे ही हम बोलते हैं बच्चों परीक्षण आवेश, टेस्ट चार्ज जिसे बोलते हैं, टेस्टिंग चार्ज भी कह सकते हैं। परीक्षण आवेश किसे बोलेंगे?
जो किसी अन्य आवेश के कारण बल का अनुभव करेगा उसे हम बोल सकते हैं बच्चों परीक्षण आवेश। तो परीक्षण आवेश की परिभाषा लिख सकते हो कि उस आवेश को जो किसी अन्य आवेश के कारण बल का अनुभव करता है बच्चों उसे हम परीक्षण आवेश कहते हैं। परीक्षण आवेश, आवेश को हमेशा क्यू नॉट से दर्शाते हैं। जो हमारा परीक्षण आवेश होता है अत्यंत अल्प होता है, ऐसा होना चाहिए जो किसी अन्य आवेश को प्रभावित ना कर सके। पता चला हमने कहा कि भाई एक आवेश है, एक आवेश है, इसके चारों ओर electric field जनरेट है और एक हमने अन्य आवेश लाया, ये आवेश ही इसको प्रभावित करने लग गया। तो ऐसा नहीं है। ये जो परीक्षण आवेश है जो हम क्यू नॉट ले रहे हैं ये अत्यंत ही अल्प होना चाहिए, बहुत ज्यादा आवेश ना होना चाहिए। ये आपके परीक्षण आवेश का गुण है कि परीक्षण आवेश अत्यंत ही अल्प होना चाहिए ताकि वो स्रोत आवेश को प्रभावित ना कर सके, अन्यथा वो पता चला आया और इसका ही क्षेत्र ज्यादा है तो फिर इसको ही प्रभावित करने लग जाए, तो फिर वो अपोजिट कार्य करने लग जाएगा ना बच्चों। चीजें क्लियर है, यहां तक कंप्लीट है। तो विद्युत क्षेत्र आपने समझ लिया, परीक्षण आवेश आपने समझ लिया। अब आप समझने वाले बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, intensity of electric field. अब इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को समझने के लिए फिर से हम वही कॉन्सेप्ट पर चर्चा करेंगे विद्युत क्षेत्र की अवधारणा से। हमने कहा भाई कि विद्युत क्षेत्र क्या है, आवेश के चारों ओर जहां तक वो किसी अन्य आवेश पर बल लगा सकता है वो आपका विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, मैंने कहा ये भाई विद्युत क्षेत्र जनरेट हो गया। अब जैसे मैंने इस विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक आवेश लाया, मैंने क्यू नॉट, इस बिंदु पर एक आवेश लाया, तो ये जो आवेश है वो कुछ ना कुछ बल का अनुभव करेगा। तो हमने कहा कि भाई कोई भी आवेश, यानी हमारे पास विद्युत क्षेत्र है, इस पर हम किसी आवेश को लाए तो ये जितने बल का अनुभव कर रहा है उसे हम बोलते हैं intensity of electric field. यानी विद्युत क्षेत्र पर, विद्युत क्षेत्र पर हमने आवेश को लाया, परीक्षण आवेश को, और ये जितने बल का अनुभव करे, ये हमारा सदिश राशि है, जितने बल का अनुभव करे वो उसका विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर स्थित एकांक धनावेश जितने बल का अनुभव करता है उसे उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। और बच्चों आप लोगों को एक चीज मैंने पहले भी बताया कि आप लोगों को यदि इसका नोट्स लेना है तो मात्र हंड्रेड रुपीज चार्ज लगता है। Shiv Coaching Classes के माध्यम से मात्र हंड्रेड रुपीज चार्ज लिया जाता है। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, हंड्रेड रुपीज में आपको आल चैप्टर के विधिवत नोट्स दिए जाते हैं। तो परेशान मत होना, आप ले सकते हैं नोट्स और बेहतर तैयारी कर सकते हैं। बाकी आपको नोट्स खुद का तैयार करना है तो आप हमारे साथ तैयार करते चले। अब मैंने कहा भाई electric field जो है वो ई बराबर है बच्चों क्या, एकांक आवेश, एकांक आवेश पर लगने वाला बल है। ई जो है एकांक आवेश पर लगने वाला बल। यदि मैं अदिश रूप में कह दूं, अदिश रूप में तो E बराबर आपका हो जाएगा F बटा क्यू नॉट. ठीक है, चीजें क्लियर है कि नहीं? किसी विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर रखा हुआ एकांक धनावेश जितने बल का अनुभव करेगा उसका हम क्या बोलेंगे? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, जो आपकी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है बच्चों एक सदिश राशि है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सदिश राशि है। लिख लो आप लोग, क्या बच्चों? सदिश राशि है। ठीक है, यानी intensity of electric field कौन सी राशि है? सदिश राशि है, याद रखिएगा। इसका मात्रक आपसे कोई पूछेगा कि सर मात्रक बताओ, तो इसका मात्रक भी मैं आपको बताता हूं। मात्रक कैसे निकालेंगे बच्चों, मात्रक कैसे निकालेंगे? देखो, F का मात्रक यानी बल का मात्रक बटा Q है, मतलब आवेश का मात्रक, आवेश का मात्रक। बताओ बल का मात्रक क्या होता है बच्चों? बल का मात्रक होता है न्यूटन, बल का मात्रक होता है न्यूटन, और आपका आवेश का मात्रक क्या होता है? कूलाम। तो न्यूटन प्रति कूलाम इसका मात्रक भी आ गया, न्यूटन प्रति कूलाम इसका मात्रक आ गया एसआई पद्धति में। कितना बढ़िया सिंपल है। इसके बाद आप इसका विमीय सूत्र भी निकाल सकते हैं। एसआई पद्धति में आपका क्लियर हो गया न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन प्रति कूलाम यानी न्यूटन कूलाम इनवर्स। ठीक, इसका विमीय सूत्र आप निकाल कर बताओ। विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे इस पर भी हम चर्चा करेंगे, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें। विमीय सूत्र निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? F का बीमा, F का बीमा यानी विमीय सूत्र डिवाइड बाय बच्चों आवेश यानी Q का विमीय सूत्र। अब बोलोगे सर बल का भी हमें पता नहीं है। बल बराबर मैं यहां पर आपको बता दूं, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण, द्रव्यमान ठीक है गुणित त्वरण। अब कहोगे सर इसके आगे भी नहीं पता है, द्रव्यमान का द्रव्यमान ही रहने दो, त्वरण का होता है वेग बटा समय। ठीक है, अब वेग का भी सूत्र नहीं पता, तो वेग का होता है दूरी बटे समय। तो एक समय ऑलरेडी था, एक समय और आ गया, तो समय का स्क्वायर हो गया। मतलब द्रव्यमान है L है और टाइम भी है, दूरी का L हम ठीक है लेंथ और टाइम यानी समय और माइनस टू हो गया। ठीक है, तो ये निकल कर आया ना M L T power minus two. और आवेश धारा गुणे समय, इसमें तो कंफ्यूजन नहीं होगी। तो कुल मिलाकर आपका निकल कर आ गया एम आ गया, एल आ गया, टी ऊपर जाएगा तो माइनस थ्री हो गया, ए ऊपर जाएगा तो ए इनवर्स हो गया। ये देखो आपका विमीय सूत्र आ गया किसका, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का।
क्वेश्चन बनता, ऑब्जेक्टिव बनता है कि विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे। विमीय सूत्र आप ऑब्जेक्टिव में लिखो तो फिर आप लोगों को कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए बच्चों। ये आप लोग सीख गए ना, विद्युत क्षेत्र की अवधारणा सीखा आपने। विद्युत क्षेत्र किसे कहते हैं? विद्युत क्षेत्र किसे कहते हैं? किसी वैद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां अन्य आवेश स्थिर वैद्युत बल लगा सकता है, बल का अनुभव कर सकता है, उसे हम क्या बोलते हैं? विद्युत क्षेत्र कहते हैं। स्रोत आवेश किसे कहा जाता है? कि भाई आवेश, हम आवेश को ही स्रोत आवेश मानेंगे, लेकिन उस आवेश को मानेंगे जिसका हम विद्युत क्षेत्र निकालना चाहते हैं, विद्युत क्षेत्र उसके बारे में हम उसका विद्युत क्षेत्र की गणना करना चाहते हैं। कुल मिलाकर के उसके चारों ओर जो भी बल लगा सकता है, ठीक है, वो स्रोत आवेश कहलाता है जिसका हम विद्युत क्षेत्र पर विचार करते हैं। यानी जो भी आवेश जिस पर हम विद्युत क्षेत्र की अवधारणा पर विचार करते हैं, जिस आवेश के क्षेत्र के बारे में चर्चा करते हैं, वो आपका क्या कहलाता है? स्रोत आवेश कहलाता है, जो कि संतत आवेश, विविक्त आवेश भी हो सकता है, ठीक है, बिंदु आवेश भी हो सकता है। लेकिन जो आपका परीक्षण आवेश है अत्यंत अल्प होना चाहिए ताकि वो अन्य आवेश को प्रभावित ना कर सके, ठीक है। तो ऐसे ही हमने कहा भाई कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, कि भाई हमने कहा एक हमारे पास आवेश है जिसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र जनरेट हो रहा है, जिसके कारण विद्युत क्षेत्र कहलाया, और उसी विद्युत क्षेत्र पर कोई अन्य आवेश हम ला रहे हैं जिसे हम परीक्षण आवेश कहते हैं। कहीं ना कहीं बल का अनुभव करेगा वो, तो एकांक आवेश जितना बल मतलब अनुभव कर रहा है, यानी किसी विद्युत क्षेत्र पर, जैसे यहां पर देखो जरा, ये हमारा आवेश है, जितना बल उस पर लग रहा है या जितने बल का अनुभव कर रहा है उसे उसका हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। एकांक आवेश पर कितना बल लग रहा है उसे उसका हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। मात्रक की बात कर दी हमने तो बल बटा आवेश है ना, तो बल का मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा। विमीय सूत्र हमने निकाल ही दिया, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये मैंने निकाला, ये कैसे निकाला बल का, ये बल का भी विमीय सूत्र जिससे नहीं बन रहा वो लिख ले, नोट कर ले। छोटे छोटे लेक्चर के माध्यम से हम आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर कर रहे हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहें। बस आप लोगों से एक ही चीज गुजारिश है कि प्लेलिस्ट में वीडियोज मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में क्रम से वीडियोज हैं, आप लोग प्लेलिस्ट विजिट जरूर कर लें ताकि आप लोगों का प्रॉपर तैयारी हो सके। आज के लिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। एक चीज और कहना चाहूंगा कि नोट्स नहीं लिए तो प्रॉपर रूप से नोट्स लेकर के तैयारी करें। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कांटेक्ट करें। ओके बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।